हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे, फ़ोटो देख के आपको लग ही रहा होगा कि बंदर की कहानी है, तो बिल्कुल सही है। आज हम पढ़ेंगे नटखट बंदर की कहानी को। और नटखट बंदर तो वाकई बहुत ही नटखट होते हैं। तो जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया भी था कि ये जो पंचतंत्र की कहानियाँ हैं ये निकल के कहाँ से आई हैं, तो ये जो विष्णु शर्मा और उनके जो तीन शिष्य थे, राजा के बेटे, आपको याद भी होगा, जो कि बहुत ही आलसी थे, तो उन्होंने जो अपने शिष्यों को कहानियों के माध्यम से पढ़ाया था, शिक्षा दिया था, वहीं से ये निकल के आया है पंचतंत्र की कहानियाँ। तो चलिए समय को बिना ही ख़राब किए हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक व्यापारी अपने बगीचे में मंदिर बनवा रहा था। तो एक सुबह बंदरों का एक झुंड वहाँ से गुजर रहा था। कोई भी व्यापारी अपने बगीचे में कोई था जो अपने बगीचे में मंदिर बनवा रहा था, तो बंदर तो झुंड में ही मैक्सिमम चलते हैं, तो बंदरों का झुंड वहाँ से गुजर रहा था। बंदरों को बढ़ई का काम करते देख उत्सुकता हुई और वे वहीं रुक कर सब कुछ देखने लगे। बंदरों को जो बढ़ई लोग लकड़ी लकड़ी का काम कर रहे थे वो देख के बड़ा ही मज़ा आ रहा था, तो वहीं बंदर लोग जो है वो वहीं पे रुक कर देखने लगे। दोपहर को जब सभी श्रमिक भेज भोजन के लिए चले गए तो बंदर पेड़ से नीचे उतरकर बढ़ई के औजार से खेलने लगे। ये तो बहुत ही बुरा किया उन्होंने कि वो आ, अच्छा ये नतीजा हुआ था। तो वो आ, पेड़ के नीचे से उतर के बढ़ई जो काम कर रहे थे वो उनको अच्छा लग रहा था, तो वो भी ट्राई करना चाहें। तो बढ़ई ने एक बड़े से लकड़ी के लट्ठे को आधा चीर कर बाकी में फन्नी लगा दिया था। एक बंदर ने फन्नी को देखते हुए सोचा, यह क्या चीज़ है। जैसा कि आप नीचे देख भी सकते हैं कि एक फन्नी लगा दिया था और उसने सोचा कि ये क्या चीज़ है, फन्नी बगल में उसके पूंछ के पास है। तो ऐसा सोचते हुए वह फन्नी को और करीब, फन्नी जो था उसके और करीब गया। जैसे ही उसने उस फन्नी को हटाया वह लकड़ी के लट्ठे के बीच में फंस गया। खुद को आज़ाद करने की कोशिश में उसने खुद को घायल कर लिया। तो बहुत ही बुरा हुआ ये बंदर के साथ। तो ठीक है, उनको दूर से अच्छा लग रहा था, अच्छी बात है, लेकिन कम से कम जो बढ़ई करके गए थे उसको ख़राब तो नहीं करना चाहिए था। तो इस कहानी जो देखिए, कोई भी कहानी होती है तो उसमें हमें नैतिक शिक्षा मिलती ही है, क्योंकि विष्णु शर्मा ने जो भी अपने शिष्यों को बताया था उन्होंने कहानी के ज़रिए अपने शिष्यों को पढ़ाया था। तो जाहिर सी बात है कि उनकी कहानियों में नैतिक शिक्षा तो होगी ही होगी। बिना नैतिक शिक्षा के पहले के ज़माने में कहानियाँ भी नहीं बताया करते थे वो लोग। तो इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि दूसरे के कार्य में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। तो ये तो बिल्कुल भी, बिल्कुल ही सही बात है कि दूसरे के कार्य में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए, वरना खुद को ही नुकसान होता है। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में।